Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। गाइज, आज के दो advanced english structures की मदद से हम ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलना सीखेंगे, जैसे कि उन्होंने विदेश में बसने की ठान ली है, उसने आईफोन खरीदने की ठान ली है, मुझे तुम्हारी सहानुभूति की कोई ज़रूरत नहीं, हमें किसी के साथ की कोई ज़रूरत नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट वाले स्ट्रक्चर से, जो कि है सबसे पहले वाला ठान लेने का, जिसको इंग्लिश में बोलने के लिए डिटरमाइंड वर्ड का यूज़ होता है। डिटरमाइंड का मतलब होता है ठान लेना। रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद इज, एम, आर, वॉज या वर। सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग इनमें से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है। प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग इज, एम या आर में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है, और अगर पास्ट टेंस का सेंटेंस है तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वॉज या वर में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है। इसके बाद डिटरमाइंड आता है, इसके बाद टू आता है, इसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है और लास्ट में आते हैं अदर वर्ड्स अगर सेंटेंस में कुछ बच जाते हैं तो। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मीनिंग अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। उन्होंने विदेश में बसने की ठान ली है। They are determined to settle abroad. They are determined to settle abroad. इस सेंटेंस में देखिए स्टार्टिंग हमने की है सब्जेक्ट से, जो कि यहाँ पर है दे। इसके बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग आर हेल्पिंग वर्ब आई है, क्योंकि प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है और जो सब्जेक्ट है हमारा वो है प्लूरल, इसलिए आर आया है। इसके बाद डिटरमाइंड टू आया है। इसके बाद सेंटेंस के अकॉर्डिंग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है, जो कि है यहाँ पर सेटल, और लास्ट में आया है अब्रॉड। उसने आईफोन खरीदने की ठान ली है। He is determined to buy an iPhone. He is determined to buy an iPhone. मैंने अपने सपने पूरे करने की ठान ली है। I am determined to fulfil my dreams. I am determined to fulfil my dreams. उसने अपनी गर्लफ्रेंड से शादी करने की ठान ली थी। He was determined to marry his girlfriend. He was determined to marry his girlfriend. उसने एग्जाम में टॉप करने की ठान ली थी। She was determined to top the exam. She was determined to top the exam. ये था आज का पहला स्ट्रक्चर, जो कि मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं आज का सेकंड स्ट्रक्चर, जो कि है ज़रूरत नहीं है, जिसको इंग्लिश में बोलने के लिए इन नो नीड ऑफ का यूज़ होता है। इन नो नीड ऑफ का मतलब है कि ज़रूरत नहीं है।
रूल देखिए इसका, जिसके अकॉर्डिंग आता है सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद इज, एम, आर, वॉज या वर, इनमें से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है सेंटेंस के सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग। इसके बाद इन नो नीड ऑफ आता है और लास्ट में आता है ऑब्जेक्ट, जिसमें उसको मेंशन किया जाता है जिसकी कोई ज़रूरत न होने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात करते हैं। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मतलब अच्छी तरह से समझ में आ जाए। मुझे तुम्हारी सहानुभूति की कोई ज़रूरत नहीं। I am in no need of your sympathy. I am in no need of your sympathy. देखिए यहाँ पर आई है सब्जेक्ट सेंटेंस के अकॉर्डिंग, इसके बाद सेंटेंस के सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग एम हेल्पिंग वर्ब का यूज हुआ है। इसके बाद इन नो नीड ऑफ आया है, इसके बाद आया है योर सिंपैथी। सिंपैथी है यहाँ पर ऑब्जेक्ट सेंटेंस के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, उसे नए फ़ोन की कोई ज़रूरत नहीं थी। He was in no need of a new phone. He was in no need of a new phone. हमें किसी के साथ की कोई ज़रूरत नहीं है। We are in no need of anyone's support. We are in no need of anyone's support. हमें उसके जैसे दोस्त की कोई ज़रूरत नहीं थी। We were in no need of a friend like him. We were in no need of a friend like him. उसे तुम्हारे पैसों की कोई ज़रूरत नहीं है। She is in no need of your money. She is in no need of your money. So guys, ये थे आज के दो स्ट्रक्चर्स जो कि मुझे यकीन है कि आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब ये जो दो सेंटेंसेस हैं आपकी स्क्रीन पर, ये इन्हीं दो स्ट्रक्चर्स पर बेस्ड हैं जो आपने अभी सीखे हैं। इनको ट्रांसलेट कीजिए इंग्लिश में और कमेंट करके मुझे ज़रूर दीजिएगा इनका आंसर। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ वाले बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आपको रोज़ आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशंस बिल्कुल टाइम पर मिलेंगे। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।